दोस्तों, भारत में live inrelationship का ट्रेंड तेजी से बढ़ रहा है और सुप्रीम कोर्ट ने मान्यता भी दे दी है कि दो लोग live inrelationship में रह सकते हैं। लेकिन live inrelationship को लेकर बहुत सारे लोगों के दिमाग में कई सवाल गूंजते रहते हैं जिनका सॉल्यूशन उन्हें प्रॉपर मिल नहीं पाता। उनमें से प्रमुख सवाल यह है कि अगर दो लोग live inrelationship में लड़का लड़की रह रहे हैं और अगर उसमें से लड़की गर्भवती हो जाती है या लड़की को बच्चा हो जाता है तो उस बच्चे का क्या होगा। चूंकि सुप्रीम कोर्ट ही कहता है कि live inrelationship में रहने के बाद दोनों पक्ष चाहे तो शादी करे और चाहे तो शादी ना करे, किसी भी पक्ष पर कोई भी पक्ष दबाव ये नहीं डाल पाएगा कि आप शादी करिए ही मत। अगर live inrelationship में रहकर दोनों लोग आपसी सहमति से शादी कर रहे हैं तो शादी होगी, अन्यथा शादी नहीं होगी। अब इस स्थिति में अगर लड़का पैदा हो गया तब लड़के का क्या होगा? जैसे वो लोग रहे छः सात महीने, आठ महीने, दस महीने live inrelationship में रहे, इसके बाद में लड़का पैदा हो गया, अब दोनों लोग शादी नहीं करना चाहते हैं तो क्या होगा लड़के का? तो दोस्तों आइए आज की इस वीडियो में यही समझते हैं कि अगर live inrelationship में बच्चा पैदा हो जाता है तब क्या होगा इन दोनों पक्षों का। दोस्तों, जब दो प्रेमी प्रेमिकाओं के बीच में या live inrelationship में रह रहे लोगों के बीच में बच्चा पैदा होता है तो उसे लव चाइल्ड कहा जाता है। और दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट कहा है कि जिस प्रकार से सामान्य बच्चा जो पैदा होता है उसके जो अधिकार होते हैं सेम अधिकार लव चाइल्ड को भी प्रदान किया जाएगा। यानी प्रेमी प्रेमिकाओं के मध्य पैदा हुए बच्चे को वही अधिकार दिया जाएगा जो कि शादी के बाद जो बच्चा पैदा होता है उसे मिलता है। अब दोस्तों आइए समझते हैं live inrelationship में रहने के बाद जो स्थितियां पैदा होगी उसमें बच्चे को कौन-कौन से अधिकार दिए जाएंगे। दोस्तों सर्वप्रथम तो होगा कि लड़की गर्भवती होगी। अगर live inrelationship में दो लोग रह रहे हैं और उस बीच में लड़की गर्भवती हो जाती है तो इस स्थिति में उस गर्भवती लड़की के मेंटेनेंस के लिए दोनों पक्षों में से खर्चा कोई भी वहन कर सकता है अपनी सहमति से। अब अगर अपनी सहमति से वहन नहीं कर रहा है तो दोनों पक्षों में से कोई भी पक्ष जो भी सक्षम होगा वह उस खर्चे को वहन करेगा। अब अगर वह भी नहीं कर रहा है तो दोनों पक्षों में से कोई भी व्यक्ति कोर्ट का सहारा ले सकता है अपने उस खर्चे के लिए, मेंटेनेंस के लिए। दोस्तों अगला जो पॉइंट्स है उसे समझने से पहले आप ये मानिए कि अगर दो लोग live inrelationship में रह रहे हैं तो उसमें ज़्यादातर लोग एग्रीमेंट बनाए रहते हैं जिसमें सारी बातों का उल्लेख किए रहते हैं कि अगर बच्चा पैदा होगा तो क्या होगा, अगर हम लोग शादी नहीं करेंगे तो क्या होगा। हम आज बात कर रहे हैं कि जैसे एग्रीमेंट जो बनाए हैं तब तो सब क्लियर है, जो एग्रीमेंट में लिखा होगा वही होगा। अगर एग्रीमेंट नहीं बनाया है तो क्या अधिकार मिलने वाले हैं बच्चे को, मां को।
दोस्तों, दूसरे अधिकार के बारे में बात किया जाए वो यह है कि धर्म और जाति से संबंधित अधिकार बच्चे को प्राप्त होगा। बच्चा जब तक अवयस्क है तब तक वह उसका कोई जात धर्म होता ही नहीं है। जब बच्चा वयस्क होगा तो वह अपने माता या पिता, अगर दोनों लोग अलग धर्म के हैं तो वह किसी भी धर्म को अपना सकता है। ये बच्चे को अधिकार दिया जाएगा जैसे सामान्य बच्चे को दिया जाता है। अब अगर दोनों लोग एक ही धर्म जाति के हैं तो उसका धर्म जाति तो क्लियर रहेगा ही। दूसरा अधिकार जो है वह यह है कि बच्चे को संपत्ति पर अधिकार कैसे मिलेगा। अब जैसे जो शादी के बाद बच्चा पैदा होता है उसे जिस प्रकार का संपत्ति पर अधिकार, अपने माता-पिता की संपत्ति पर अधिकार मिलता है, सेम ही लव चाइल्ड को भी, यानी live inrelationship में जो बच्चा पैदा हुआ है उसे भी संपत्ति का अधिकार उसी हिसाब से दिया जाएगा जिस हिसाब से सामान्य बच्चे को दिया जाता है। अगला होता है मेंटेनेंस का अधिकार। मेंटेनेंस के अधिकार में होता है कि अगर आपने पति पत्नी मिलकर आपने बच्चा पैदा किया है तो उसकी पढ़ाई का खर्चा, अगर लड़की है तो उसकी शादी ब्याह का खर्चा इत्यादि सारी चीज़ों को परिवार को वहन करना होता है, माता पिता को वहन करना होता है और बच्चे को पालना पोसना भी होता है जब तक बच्चा वयस्क नहीं हो जाता है तब तक। अगर लव चाइल्ड पैदा हुआ यानी live inrelationship में बच्चा पैदा हुआ है तो उसे भी मेंटेनेंस देना होगा जिस प्रकार से शादी के बाद बच्चा जो पैदा होता है उसे मेंटेनेंस देता है परिवार। और अगर मेंटेनेंस परिवार नहीं देता है तो सीआरपीसी की धारा 125 के अंतर्गत बच्चे को अधिकार है कि वो अपने माता-पिता से मेंटेनेंस प्राप्त कर सकता है। अब दोस्तों बात करते हैं कि अगर दोनों लोगों के बीच में लव चाइल्ड तो हो गया लेकिन दोनों लोग शादी नहीं किए, क्योंकि live inrelationship का मतलब यही होता है कि जब हम दोनों लोग सहमत होंगे तभी शादी होगी, कोई दबाव नहीं डाला जाएगा किसी भी पक्ष को शादी करने के लिए। तो अगर live inrelationship में इनकी बात नहीं बनी, बच्चा भी हो गया, आप शादी नहीं करना चाहते हैं, इस स्थिति में लड़की जो है, जो माँ है बच्चे की, उसे पत्नी का तो दर्जा नहीं मिलेगा, लेकिन वो दोनों लोगों को एक मौका दिया जाएगा कि वो दोनों लोग आपस में सहमत होकर ये निर्धारित कर सकते हैं कि बच्चा किसके पास रहेगा। अब अगर बच्चा निर्धारित नहीं कर पाते हैं कि किसके पास रहेगा तो कोर्ट का सहारा ले, कोर्ट जो आदेश देगा, कोर्ट जो निर्देश देगा उसके पास बच्चा रहेगा, लेकिन कोई भी पक्ष बाद ये नहीं कि बच्चा हो गया है तो अब मुझे शादी करो, ऐसा नहीं है। बच्चा जिसको कोर्ट देगा वो बच्चा ले ले, इसके बाद में दोनों पक्ष अपने हिसाब से अलग-अलग शादी कर सकता है, उसके लिए कोई बाउंडेज नहीं होगी। सारांश की अगर बात की जाए तो सारांश यही है, जिस प्रकार से सामान्य शादी के बाद बच्चा पैदा होता है उसे जो अधिकार मिलता है उसी प्रकार का अधिकार, सेम अधिकार लव चाइल्ड को भी मिलेगा, जो कि लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे दो जोड़ों के मध्य बच्चा पैदा होता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप लोगों के समझ में आ गया होगा कि अगर live inrelationship में बच्चा पैदा हो जाएगा तो उसका क्या होगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली प्रॉब्लम सॉल्विंग वीडियो में। तब तक आप सभी लोग अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिए, कानून की जानकारी, अपने अधिकारों की जानकारी इस चैनल के माध्यम से लेते रहिए, मामलों से बच के रहिए। I love you all. जय हिंद, जय भारत।